ये वीडियो उन सभी बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो फिजिक्स के साथ स्पेशली स्ट्रगल कर रहे हैं और उनको फिजिक्स में कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा। उन्होंने biology और केमिस्ट्री तो ठीक से कर ली है बट फिजिक्स में उनकी नैया पार नहीं हो पा रही, तो ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। आज हम बात करेंगे 10 सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर्स की नई एनसीईआरटी के हिसाब से, जिनका वेटेज neet 2024 एग्जाम में सबसे ज़्यादा होने वाला है। और सिर्फ ये 10 चैप्टर्स करके आप फिजिक्स में 120 प्लस मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। मैं ये नहीं कर रहा कि आपको बाकी के चैप्टर छोड़ देने चाहिए, बट इससे क्या है कि जो बेयर मिनिमम फिजिक्स की मार्क्स है जिससे आप क्वालिफाई कर पाओ एक गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज, उतना कॉन्फिडेंस आपको ये 10 चैप्टर पहले करने से हो जाएगा। तो अगर मैं एक एस्पायरेंट होता तो मैं सबसे पहले इन्हीं 10 चैप्टर्स को कंप्लीट करता, क्योंकि इसमें कम एफर्ट देके आपके ज्यादा मार्क्स बन रहे हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा और समझिएगा कैसे आपको neet 2024 की फिजिक्स की तैयारी करनी है। अब आप पूछोगे सर ये new NCERT versus old NCERT का क्या डिबेट है, मैंने इसको पहले भी अपने वीडियोस में बताया बेटा आपको। अभी जनवरी तक आपको नए एनसीईआरटी के हिसाब से पढ़ना चाहिए। जो रैशनलाइज एनसीईआरटी है, पुराने एनसीईआरटी से जो टॉपिक्स हटा दिए गए हैं उन टॉपिक्स को आपको नहीं पढ़ना चाहिए, और पहले आपको नए एनसीईआरटी के टॉपिक्स पढ़ना चाहिए जनवरी तक। और जनवरी में जब जेईई मेंस का एग्जाम हो जाएगा या जब नीट की नोटिफिकेशन आ जाएगी तो आपको एग्जैक्ट syllabus पता चल जाएगा। उसके बाद हम डिसाइड कर सकते हैं कि हमें रिमेनिंग टॉपिक पढ़ना है या नहीं पढ़ना, या इस नई एनसीईआरटी को ही मल्टीपल टाइम्स रिवाइज करना है। तो ये वीडियो उस उद्देश्य से और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि आपको सबसे पहले ये 10 चैप्टर्स करने हैं। अब बोलोगे सर ये 10 चैप्टर्स का आंकड़ा कहां से आता है? तो बेटा हमने पिछले 5 साल के पेपर को एनालाइज किया और देखा कि कितने क्वेश्चन कौन से चैप्टर से आते हैं। उसके बाद जो एनसीईआरटी का रिड्यूस्ड syllabus था उससे उसको मैप किया and we reach to a conclusion कि ये चैप्टर्स सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगे आपके नीट एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आपको पता नहीं है रैशनलाइज syllabus क्या है या रिड्यूस syllabus क्या है तो मेरा टेलीग्राम चैनल फॉलो कर लीजिए T dot M E slash anand mani zero zero one. वहां पे रिड्यूस syllabus जो क्या क्या चीजें हटी हैं उनका एक अलग से पीडीएफ आपके साथ शेयर कर दिया गया, ठीक है। तो जैसा कि फिजिक्स में आपने देखा जो रिड्यूस syllabus है वो पूरा का पूरा चैप्टर बहुत कम हटाया गया है, वो टॉपिक्स हटा दिए गए हैं उन चैप्टर्स के। तो मतलब अगर रैशनलाइजेशन की बात करोगे तो सबसे अच्छा रैशनलाइजेशन कंपैरेटिवली फिजिक्स का ही किया गया था, ठीक है। तो मतलब जो अनइम्पॉर्टेंट टॉपिक्स थे जिनसे सवाल नहीं आते थे उन टॉपिक्स को हटा दिया गया ताकि आपका फिजिक्स का वर्कलोड कम हो जाए। तो कौन कौन से ये चैप्टर्स हैं उस पर हम बात करते हैं। तो डायरेक्ट मैं मुद्दे पे आ जाता हूँ, मुझे कहानी समझाने की क्या पॉइंट है, ठीक है। तो ये चैप्टर्स आपको अच्छे तरीके से करने हैं। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स और ग्रेविटेशन मैंने एक साथ क्लब कर दिया है क्योंकि कूलम्ब्स लॉ में दोनों का सेम प्रिंसिपल काम कर जाता है और कम टाइम में आप ज्यादा एफर्ट के साथ पढ़ सकते हो। करंट इलेक्ट्रिसिटी से 4 से 5 सवाल आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। मैग्नेटिज्म से इस बार सवाल और ज्यादा बढ़ जाएंगे। मॉडर्न फिजिक्स से इस बार सवाल और ज्यादा बढ़ जाएंगे। यूनिट एंड मेजरमेंट से 3 से 4 सवाल आता है और एक दो ऑप्शन एलिमिनेशन भी आप डायमेंशनल एनालिसिस अगर आपको ठीक से आता है तो आप यूनिट देख के ऑप्शन एनालिसिस भी अच्छे से कर सकते हैं या ऑप्शन एलिमिनेशन भी अच्छे से कर सकते हैं। न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन बड़ा इंपॉर्टेंट है, जिसके कॉन्सेप्ट पे दो तीन चैप्टर्स के सवाल आपसे बन जाते हैं, motion in a straight line या मोशन इन अ प्लेन, दोनों काइनेमेटिक्स वाला पार्ट। अगर आप ये चैप्टर्स अच्छे तरीके से कर लेते हैं, मतलब मैकेनिक्स का बाकी पार्ट आप छोड़ भी दे रहे हो और ये चैप्टर आप अच्छे तरीके से कर लेते हो, तो बेयर मिनिमम आप 120 मार्क्स स्कोर कर लोगे। अब बोलोगे सर कैसे आप इस कंक्लूजन पे पहुंचते हो, मैंने वो कंक्लूजन का तरीका बता दिया इसलिए, ठीक है। अब बोलोगे सर ये पढ़ूं मैं कहां से, तो बेटा सेकेंड अक्टूबर को गांधी जयंती के टाइम से हम लोग वन शॉट सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं। तो जैसे आपको पता होगा मंडे ट्यूसडे, अगर सेकंड मंडे है, मंडे ट्यूसडे biology है, वेडनेसडे थर्सडे केमिस्ट्री है और फ्राइडे सैटरडे फिजिक्स है, ठीक है। तो फ्राइडे जो आएगा उसमें हम लोग स्टार्ट करें क्लास ट्वेल्थ के चैप्टर से इलेक्ट्रिक फील्ड एंड चार्जेस, ठीक है। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का पार्ट वन इससे हम स्टार्ट कर रहे हैं। उसके बाद सैटरडे को हम इसकी पीवाईक्यू करा देंगे, इसकी एग्जाम्पलर करा देंगे और उसके बाद एक एग्जाम ड्रिल आपका करा देंगे, जिससे आपको उस चैप्टर में पूरा का पूरा कॉन्फिडेंस आ जाएगा। तो हर वीक टेक्निकली हम एक चैप्टर फिजिक्स का आराम आराम से नई एनसीईआरटी के बेसिस पे करेंगे। अच्छा, अब जैसा कि मैंने बताया था कि फिजिक्स में क्या है, पूरा का पूरा चैप्टर नहीं हटाया, कुछ टॉपिक्स हटाए, तो क्या हम उन टॉपिक्स को कवर करेंगे? यस सर। सब टॉपिक में दिक्कत क्या होता है कि हो सकता है उसके अंडरलाइंग कॉन्सेप्ट पे सवाल आ जाए, तो हम उन टॉपिक्स को भी कवर करेंगे, बस आपको स्पेसिफाई कर दिया जाएगा कि ये वाला पुरानी एनसीईआरटी में है, नई एनसीईआरटी में नहीं है, तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। मतलब इस मंथ अगर आप अक्टूबर अक्टूबर की मंथ की बात करोगे तो आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक्स कंप्लीट हो जाएगा वन टू, करंट इलेक्ट्रिसिटी कंप्लीट हो जाएगा और मैग्नेटिज्म का पार्ट वन कंप्लीट हो जाएगा। तो मतलब सिर्फ और सिर्फ अगर आप इस अक्टूबर महीने वन शॉट सीरीज की क्लास लगा लेते हो तो आपके फिजिक्स में 50 मार्क्स का जुगाड़ तो सिर्फ अक्टूबर के महीने में हो जाएगा। ये क्लासेस कहाँ होंगी सर? ये क्लासेस यूट्यूब पे है, ये classes absolutely free of cost है और वन शॉट है। इसका मतलब ये नहीं कि अगर आप जीरो लेवल पे हैं, ठीक है, तो आपको समझ नहीं आएगा, आपको जीरो लेवल पे भी समझ में आएगा। ऐसे ही लेक्चर्स आपके लिए बनाए गए हैं। तो अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आप कोई नोटिफिकेशन मिस ना करें। अगर आपको केमिस्ट्री का भी ऐसा ही प्लानर चाहिए तो कमेंट सेक्शन में मेंशन कीजिए और हम आपके लिए केमिस्ट्री का भी ऐसा प्लानर बना देंगे। फिजिक्स, biology का ये प्लानर ऑलरेडी अपलोडेड है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो को जाके देख लीजिए। On that note I am ending this video. Video पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आप कोई नोटिफिकेशन मिस ना करें। मिलते हैं अगले क्लास में। Take care, bye bye and have a great day. Thank you.